Subscribe now and press the bell icon.
तो दोस्तों पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि कप का डिज़ाइन, इसके अंदर कलर टेक्सचर जो है मटेरियल लगाना, और अब बात करेंगे हम मटेरियल के साथ इसके अंदर लाइटिंग कैसे आप यूज कर सकते हैं। जैसे मटेरियल भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप जाएंगे मटेरियल, यहाँ पे मटेरियल पे जाएं, आपका मटेरियल यहाँ पे आ जाए। जो भी आपने मटेरियल लगाना है, देखिए ग्लास मटेरियल अगर आप लगाना चाहते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से देखिए ग्लास का मटेरियल इस पर लगा सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल कांच की तरह आपका जो कप है बन गया है। लेकिन यहाँ पे ग्लास में अगर मैं दिखाऊंगा तो लाइटिंग आपको नहीं दिखेगी, तो मैं आपको यहाँ से थोड़ा सा इसका जो है जो है मटेरियल मैं इसको अलग लगा देता हूँ। एक बार चेंज जैसे ही हो जाता है मैं फिर आपको बताऊंगा कि इसके अंदर यहाँ पे देखिए हमने येलो कलर का इसका तो स्टाइल ये दे दिया है। अब लाइटिंग आप अगर रेड कलर पे देंगे तो आपको और ज़्यादा फिनिश इसकी लाइटिंग ही अच्छी मिलेगी। तो चलिए यहाँ पे रेड हो गया हमारा जो कप है, और इसके अंदर दो से तीन जितने भी आप कलर टेक्सचर लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। तो इसके अंदर लाइटिंग की अभी देखिए कुछ नहीं है, तो लाइटिंग मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे लाइट पे जाएंगे दोस्तों, जैसे आप लाइट पे जाते हैं यहाँ पे अलग अलग प्रकार की लाइट है। चलिए मैं यहाँ पे रेक्टेंगल जो रेक्टेंगुलर लाइट ले लेता हूँ, यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा मैं लाइट को ऊपर खिसका देता हूँ। जैसे मैं ऊपर खिसकाता हूँ लाइट को, यहाँ से देखिए इसके अंदर जो इसकी फिनिशिंग है इसको एक बार कट कर देते हैं यहाँ से। देखिए जैसे ही लाइट हमने ऊपर से डाली, यहाँ पे देखिए इसकी फिनिशिंग में एक ग्लो आ, आ गया। यहाँ पे देखिए लाइटिंग, इसको आप जितना भी दूर लेके जाएंगे, नज़दीक लेके जाएंगे, यहाँ पे देखिए अंदर आप देख रहे हैं जैसे इसको हिला रहा हूँ, यहाँ से लाइटिंग इसकी जो शेडो है वो चेंज हो रही है साथ के साथ। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसके अंदर देखिए लाइटिंग भी कर सकते हैं, यहाँ से कर सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप ऊपर से करें, आप लाइटिंग नीचे जहाँ भी आपने रखनी है आप ये लाइटिंग यहाँ से रख दें, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से आपका इसको मैं एक बार कट कर देता हूँ। तो यहाँ से लाइटिंग है और ये जो नीचे है जो ऊपर है लाइट, अलग अलग टाइप की आप लाइटिंग यहाँ से लगा सकते हैं इसके ऊपर दोस्तों। तो ये है VECTARY के अंदर काफ़ी अच्छा एक आप लुक देने के लिए या आप इसको एक रियलिस्टिक व्यू देने के लिए आप ये लाइटिंग यूज कर सकते हैं दोस्तों। चलिए मैं आपको रेंडरिंग के साथ एक दो चीज़ें और बता देता हूँ। यहाँ पे आपका देखिए बैकग्राउंड जो है, बैकग्राउंड को आप ऐसे कलर ले, यहाँ पे कलर करें। अगर कलर बैकग्राउंड आपने लेने, देखिए यहाँ पे कलर जैसा भी आप लेंगे बैकग्राउंड का कलर वैसा ही हो जाएगा। कोई भी कलर आप दे सकते हैं बैकग्राउंड में, यहाँ से इस टाइप का डार्क लाइट जैसा भी आपने रखना है वो कलर ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये हो गया। अब मैं बताता हूँ कि इस फाइल को आपने कंप्यूटर में एक्सपोर्ट कैसे करना है। इसको रेंडर, जैसे यहाँ से रेंडर हो जाता है हमारा, तो मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ से देखिए नीचे ऑप्शन मिलेगी आपको एक्सपोर्ट, और जैसे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए 2D इमेज लेनी है आपने, 3D file लेनी है। देखिए 3D file में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, 2D file में भी आप इसको जो 2D इमेज है कन्वर्ट कर, कर सकते हैं। यहाँ से 2D इमेज पे है और डाउनलोड इमेज कर दें तो यहाँ से आपकी इमेज जो है आपके कंप्यूटर में यहाँ से कंप्लीट होते ही डाउनलोड हो जाएगी। उसको आप सेव कर सकते हैं किसी भी ड्राइव में कंप्यूटर की में। तो यहाँ से इस, इसको एक बार कंप्लीट हो जाने देते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको कंप्यूटर के अंदर सेव कर सकते हैं। तो दोनों चीज़ें चल रही है, साथ ही साथ रेंडरिंग चल रही है, साथ ही साथ आपका जो 2D मॉडल है जो आपका कंप्यूटर में सेव हो रहा है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा 100 का 100 कंप्लीट। अब ये आपके देखिए यहाँ पे PNG फॉर्मेट में आपके कंप्यूटर के अंदर सेव हो गई है। तो आप इसको अपने ड्राइव में जहाँ पे आपके आपने डेस्टिनेशन ड्राइव दे रखा हो वहाँ पे जाके आपका जो 2D इमेज है सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं प्लीज़ आप हमें ज़रूर बताएं।